हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं लौकी का kofta, तो कि बहुत ही है आसान बनाना। तो आइए चलते हैं बनाते हैं lauki ka kofta. तो यहाँ पे मैंने लिया है आधा लौकी, तो इसे अच्छी तरीके से धो के छील लूँगी। तो यहाँ पे ये मैंने छील लिया है इसे। अब इसे मैं कद्दूकस कर लूँगी। तो ये कद्दूकस हो गया। इसे अच्छे तरीके से इसमें से, इसमें का जो भी पानी रहता है इसे अच्छे तरीके से निचोड़ के निकाल लेना है। तो अपने हाथों से दबा दबा के इसे इसका पानी निकालना है। तो ये आप देख सकते हो कि पानी इसका कैसे निकल रहा है। तो यहाँ पे मैंने सारा पानी निकाल के इस तरीके से निकाल लिया है, इसमें थोड़ा भी पानी नहीं है। तो अब मैं इसमें डालूँगी, अब मैं इसमें डालूँगी मसाले। तो ये मैंने सब्जी का मसाला लिया हुआ है पैकेट का, आप कोई भी मसाला डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच मसाले लिए हैं, हल्दी आधा चम्मच हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बेसन लिया है, इसमें थोड़ा सा बेसन डाल दूँगी। ज़्यादा भी नहीं डालना है, ना बहुत कम ही डालना है। तो इसे थोड़ा सा डाल के मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। इसे इस तरीके से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब मैं इससे छोटी-छोटी गोलियां बनाऊंगी इस तरीके से। तो इस तरीके से मैं इसे बना लूँगी। तो यहाँ पे मैंने पैन रख दिया है, इसमें मैं डालूँगी तेल। यहाँ पे मैंने रिफाइंड तेल लिया है। तो तेल, ये तेल गरम हो रहा है। यहाँ पे मैंने सारे, यहाँ पे मैंने सारे छोटी-छोटी लोइयाँ बना ली है। तो इस तरीके से ऐसे फ्राई करना है। तो ये तेल गरम हो चुका है, अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी। तो इसे सारे गोलियाँ डाल के इसे इस तरीके से फ्राई कर लेना है। तो ये अच्छी तरीके से लाल हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी प्लेट में।
अब ये सब फ्राई हो चुका है, मैं अब दूसरा बर्तन लूँगी और मैं इसमें डालूँगी तेल। ये गर्म हो चुका है, मैं इसमें तेल डालूँगी। अब मैं तड़के के लिए हरी मिर्च, प्याज, तेज़पत्ता, दालचीनी का तड़का दूँगी। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। इसे इस तरीके से चला लेना है। यहाँ पे मैंने इसमें मसाले डालने के लिए यहाँ पे मैंने प्याज, लहसुन लिया है। मैं इसका मसाला तैयार कर रही हूँ। और ये थोड़ा सा जीरा, काली मिर्च और बड़ी इलायची इसमें मैं पीस लूँगी। आप खड़े मसाले को कोई भी डाल सकते हो। और ये है थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसे पीस लूँगी। तो ये देखिए तैयार हो गया। तो मैं इसमें दो चम्मच सब्जी का मसाला डालूँगी। आप कोई भी पैकेट का मसाला डाल सकते हो। आधा चम्मच हल्दी, इसमें मैं नमक भी डाल दूँगी। अब प्याज मेरा अच्छी तरीके से लाल हो गया है, तो अब मैं इसमें डाल दूँगी मसाले। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के फिर इसे पका लेना है। तो इसे दस मिनट के लिए मुझे पका लेना है मसाले को कम आंच में। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला है, आप तीखा जैसा भी खा सकते हो, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं, मसाले पक चुके हैं। तो मसालों को अच्छी तरीक़े से पका लेना है। अब मैं अपने इस, मैं यहाँ पे एक कटोरी पानी डालूँगी। तो मैं इसे ढक के रख दूँगी, थोड़ा सा पक जाए। तो ये देखिए मसाले पक रहे हैं। अब जो मैंने फ्राई किया हुआ था पकौड़े, तो मैं इसमें डाल दूँगी मसालों में। इसे पाँच मिनट के लिए अच्छी तरीके से पका लेना है। इसे पाँच मिनट के लिए छोड़कर पका लेना है। तो ये देखिए सब्जी हो गई है तैयार। तो ये आप देख सकते हो।
ये सब्ज़ी तैयार हो चुकी है तो मैं इसे निकाल दूँगी दूसरे बर्तन में। तो यहाँ पे मैंने इसमें निकाल लिया है, तो ये आप देख सकते हो। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।